राधे राधे। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज मैं आप लोगों को कथा सुनाने जा रही हूँ कार्तिक मास महात्म्य सोलहवां अध्याय। राजा पृथु ने कहा कि हे नारद जी, यह तो आपने महाप्रभु शंकर की बड़ी ही अद्भुत कथा सुनाई है। अतः कृपा करके आप यह भी बतलाइए कि उस समय राहु उस पुरुष से छूट करके कहाँ गया। तब नारद जी ने कहा, उनसे छूट करके वह बर्बर नाम से विख्यात हो गया। मानो नया जन्म पाकर उसने अपने आप को धन्य माना तथा वह धीरे धीरे जलंधर के पास गया। वहां उसने शंकर जी की बात को बताया। उसे सुनकर के दैत्यराज को बड़ा क्रोध आया। उसने सब दैत्यराज को बड़ा क्रोध होकर के आज्ञा दी और उसने सब दैत्यों को सेना सजाने की आज्ञा दी। कालनेमि और शुंभ निशुंभ आदि सभी महाबली दैत्य तैयार होने लगे। एक से एक महाबली दैत्य करोड़ों की संख्या में निकल करके युद्ध के लिए तैयार हो गए। महाप्रतापी सिंधुपुत्र शिव जी से युद्ध के लिए निकला। उसके आगे महर्षि शुक्राचार्य और छिन्न सिर राहु आगे आया। फिर तो उसी समय जलंधर का मुकुट खिसक कर धरती पर गिर पड़ा। आकाश में मेघ छा गए और बड़े अपशगुन हुए। उधर इंद्र आदि देवताओं ने एकत्र हो कैलाश जाकर के शिव जी से वृतांत कहा और यह भी कहा कि आपने जलंधर से युद्ध करने के लिए जो भगवान विष्णु को भेजा था वह तो उनके वशवर्ती हो गए तथा मां लक्ष्मी सहित जलंधर के अधीन होकर के उनके घर में निवास करते हैं। अब देवताओं को भी उनके यहाँ निवास करना पड़ रहा है। अब वह सागर पुत्र आपसे युद्ध करने को आ रहा है, अतः आप उसे मार करके हमारी रक्षा करें। देवताओं से यह सब सुन करके भगवान शंकर जी ने भगवान विष्णु से पूछा, हे ऋषिकेश, युद्ध में आपने जलंधर का संहार क्यों नहीं किया और वैकुंठ को छोड़कर आप उसके घर कैसे चले गए? तब भगवान विष्णु ने हाथ जोड़ करके भगवान शिव से कहा कि उसे आपका अंशी या लक्ष्मी जी का भाई होने के कारण नहीं मारा। वह बड़ा ही वीर है, वह देवताओं से अजय है। मैं सत्य कहता हूँ, उसे कोई भी नहीं मार सकता। इस पर लक्ष्मी जी ने मुक्त होकर मैंने स्वयं उसके घर में रहने का वर दे दिया, इसलिए मैं उसके घर में रहता हूँ। हे सुरवरे विष्णु, क्या आप यह कहते हैं उस समय दैत्य जलंधर को मैं अवश्य ही मारूंगा, इसमें कुछ भी संदेह नहीं है।
अब आप सब देवता जलंधर को मेरे द्वारा ही मरा जान अपने स्थान को जाइए। तब भगवान शंकर ने ऐसा कहा तो सब देवता संदेह रहित होकर के अपने स्थान को चले गए। ठीक उसी समय पराक्रमी जलंधर अपनी विशाल सेना के साथ में कैलाश पर्वत को घेर के सिंहनाद करने लगा। दैत्यों के नाद और कोलाहल से भगवान शिव जी को क्रोध हो आ गया। उन्होंने अपने नंदी आदि गणों को उसके साथ युद्ध करने की आज्ञा दी। कैलाश पर्वत के पास भीषण युद्ध होने लगा। दैत्यों ने अनेक प्रकार के अस्त्र शस्त्र बरसाने शुरू किए। भेरी, मृदंग, शंख, तीरों तथा हाथी, घोड़ों व रथों के शब्द से यह धरती कांपने लगी। युद्ध में कटकर मरे हुए हाथी, घोड़ों और पैदलों का सा पहाड़ सा लग गया, जिससे कि युद्ध भूमि और भी आगमय हो गए। दैत्यों के आचार्य श्री शुक्राचार्य अपनी मृत संजीवनी विद्या से सब दैत्यों को जिलाने लगे। यह देख करके शिव जी के गण व्याकुल हो गए और उनके पास जाकर के सारा वृतांत सुनाया। सारा वृतांत उसे सुन करके भगवान रुद्र के क्रोध की सीमा न रही। वह अपने भयंकर रूप से दिशाओं को प्रज्वलित करने लगे। फिर तो उस समय उनके मुख से एक बड़ी भयंकर कन्या उत्पन्न हुई, जिनकी दोनों जंघाएं ताल वृक्ष के समान थीं। वह युद्ध भूमि में जाकर के सब असुरों का चर्वण करने लगी। युद्ध भूमि में इस तरह विचरते हुए वह शुक्राचार्य जी के पास जा पहुंची और शीघ्र ही उन्हें अपने उदर में गुप्त कर लिया और फिर स्वयं अंतर्ध्यान हो गई। शुक्र के गुप्त हो जाने से दैत्यों का मुख मलिन पड़ गया और वह युद्ध छोड़कर भागने लगे। इस पर अनेक शुंभ और निशुंभ, काल नेमि आदि सेनापतियों ने अपने भागते हुए वीरों को रोककर शिव गणों पर बड़ा ही कठिन प्रहार किया और ऐसा ही शिव जी के नंदी आदि वीर गणों ने, जिनमें गणेश और स्वामी कार्तिकेय जी भी थे, अपने गणों को रोककर दैत्यों से भीषण युद्ध किया। भगवान शंकर की जय हो, माता पार्वती की जय हो, गणेश भगवान की जय हो, कार्तिकेय भगवान की जय हो, तुलसी माता की जय हो, गंगा माता की जय हो, शालिग्राम भगवान की जय हो। आज मैं आप लोगों को कथा सुनाने जा रही हूँ कार्तिक मास महात्म्य सत्रहवां अध्याय। भगवान शिव के गण की शक्ति का इस अध्याय में वर्णन किया गया है। जैसा कि पिछले अध्याय में आप लोगों ने सुना कि शुक्र के गुप्त हो जाने से दैत्यों का मुख मलिन पड़ गया और वह युद्ध छोड़कर के भागने लगे। इस पर अनेक शुंभ और निशुंभ, काल नेमि आदि सेनापतियों ने अपने भागते हुए वीरों को रोक करके शिव गणों पर बड़ा ही कठिन प्रहार किया था। भगवान शिव के गण।
गणेश भगवान स्वयं कार्तिकेय जी भी अपने गणों को रोक करके दैत्यों के साथ में भीषण युद्ध करने लगे। उस समय भगवान शिव की कृपा से गण के जो बल थे वह प्रबल थे। उन्होंने जलंधर, शुंभ, निशुंभ, महासुर, कालनेमि आदि को पराजित कर दिया। यह देख करके सागर के पुत्र जलंधर एक रथ पर, जिस पर लंबी पताका लगी हुई थी, चढ़ करके युद्ध भूमि में संग्राम करने लगा। इधर जय और शील नामक शंकर भगवान के जो गण थे वह भी संग्राम के लिए तत्पर होकर के गर्जने लगे। इस प्रकार दोनों सेनाओं के हाथी, घोड़े, शंख, भेरी तथा दोनों ओर के सिंहनाद से यह धरती त्रस्त हो गई। पश्चात जलंधर ने कोहरे की समान बाणों को चला करके धरती से लेकर के आकाश तक व्याप्त कर दिया और नंदी को पांच, भगवान गणेश को पांच, वीरभद्र को एक ही बार में बीस बाण मार करके शरीर को छेद दिया और मेघ के समान गर्जना करने लगा। यह देख करके रुद्र पुत्र कार्तिकेय ने भी दैत्य जलंधर को अपनी शक्ति उठा के मारी और घोर गर्जना किया, जिसके आघात से वह धरती पर ही गिर पड़ा। परंतु वह इतना बली था कि वह जल्दी से उठकर खड़ा हो गया और क्रोधाविष्ट होकर के कार्तिकेय जी पर अपने गदा का प्रहार किया। ब्रह्मा जी के वरदान की सफलता के लिए भगवान शंकर के पुत्र कार्तिकेय जी पृथ्वी पर सो गए। गणेश जी और नंदी जी भी गदा प्रहार से व्याकुल होकर धरती पर गिर पड़े। वीरभद्र पर परिघ का प्रहार किया, जिससे वीरभद्र का सिर फट गया और रक्त, रक्त जो है वह बहने लगा। वह व्याकुल होकर के धराशाही हो गए। उनको धरती पर गिरा देख करके भगवान शंकर के गण चिल्लाते हुए युद्ध भूमि को छोड़ करके बड़े वेग से भाग निकले। अब रौद्र रूप महाप्रभु शंकर भगवान अपने वीर गणों के साथ नंदी पर चढ़ करके हंसते हुए युद्ध भूमि में आए। भगवान शंकर की जय हो, माता पार्वती की जय हो, गणेश भगवान की जय हो, कार्तिकेय भगवान की जय हो, तुलसी माता की जय हो, गंगा माता की जय हो, शालिग्राम भगवान की जय हो। अब मैं आप लोगों को सुनाने जा रही हूँ कार्तिक मास के अठारहवां अध्याय, जिसमें कि जलंधर से युद्ध करते हुए भगवान शंकर के जो गण थे वह चिल्लाते हुए युद्ध भूमि को छोड़ करके भाग जाते हैं। तब भगवान शंकर अपने वीर गणों के साथ नंदी पर चढ़ करके हंसते हुए युद्ध भूमि में आते हैं। उनको आया देख करके उनके पराजित गण फिर लौट आए और सिंहनाद करते हुए आयुधों से दैत्यों पर प्रहार करने लगे। भीषण रूपधारी रुद्र भगवान को देख करके दैत्य भागने लगे। तब युद्ध में अपने दैत्यों को पराजित होते देख करके जलंधर हजारों बाणों को छोड़ता हुआ भगवान शंकर की ओर दौड़ा। उसके शुंभ निशुंभ आदि वीर भी क्रोध से अपने होंठों को काटते हुए भगवान शंकर की ओर दौड़े। इतने में शंकर भगवान ने जलंधर के सब बाण के जालों को काट करके अपने गणों को निर्भय कर अपने अन्य बाणों की आंधी से दैत्यों को पीड़ित कर दिया। खड़गोरमा नामक दैत्य को अपने फरसे से मार डाला। बालाहक का भी सिर काट दिया। धस्मई भी मारा गया। शिवगण चिशी ने प्रचंड नामक दैत्य का सिर काट डाला। किसी को शिवजी के बैल ने मारा और कई उनके बाणों द्वारा मारे गए। यह देख करके जलंधर अपने शुंभ और निशुंभ आदि दैत्यों को भी धित्कारने लगा और भयभीतों को धैर्य देने लगा कि किसी भी प्रकार वह मस्त दैत्य दोबारा युद्ध में जाने को तैयार न हुए। दैत्य सेना ने पलायन शुरू कर दिया तथा महाक्रुद्ध जलंधर शिव भगवान की ओर दौड़ा और उन्हें ललकारने लगा। साथ ही उसने सत्तर बाण मारकर भगवान शिव को दग्ध कर दिया और भी बहुत से बाणों का प्रहार किया। शिव जी उनके बाणों को काटते रहे, यहाँ तक कि उन्होंने जलंधर की ध्वजा क्षेत्र और धनुष को भी काट दिया। फिर सात बाण मार करके उसके शरीर में आघात पहुंचाया। धनुष के कट जाने से जलंधर ने प्रचंड बाण मार करके उनकी गदा के टुकड़े कर दिए। तब उसने समझा कि भगवान शिव मुझसे बलवान है, अतः उसने गंधर्वी माया उत्पन्न कर दी। अनेक गंधर्व अप्सराओं के गण पैदा हो गए। वीणा और मृदंग आदि बाजों के साथ नृत्य व गान होने लगा। इसी समय गणों सहित रुद्र भी मोहित हो गए। उन्होंने भगवान शंकर के गणों को युद्धबंदी कर दिया। फिर तो काम से मोहित होकर के जलंधर जल्दी से त्रिनेत्र भगवान शंकर का रूप धारण करके वृषभ पर बैठ करके पार्वती माँ के पास जहाँ पहुंचा। उधर उधर जब पार्वती माँ ने अपने पति को आते हुए देखा तो अपनी सखियों का साथ छोड़ दिया और आगे आई। पार्वती माँ को देखकर कामातुर जलंधर का वीर पतन हो गया और उसके पतन से वह जड़ भी हो गया। गौरी ने उसे दानव समझा और वह अंतर्ध्यान होकर उत्तर की ओर मानस पर चली गई। वहां पार्वती को देख करके भगवान शिव जी ने पार्वती माँ को जाता हुआ देख करके वह जलंधर फिर भगवान शिव की ओर लौटा और उधर पार्वती जी ने भगवान विष्णु को बुला करके दैत्य का वह कृत्य कहा और यह प्रश्न किया कि क्या आप इससे अवगत हैं? भगवान विष्णु ने हाथ जोड़ करके उत्तर दिया कि आपकी कृपा से मुझे सब कुछ ज्ञात है। हे माँ, जो आज्ञा हो पालन करूं। जगत माता ने भगवान विष्णु से कहा कि उस दैत्य ने जो मार्ग खोला है उसका अनुसरण उचित है। मैं तुम्हें आज्ञा देती हूँ कि तुम जाकर उसकी स्त्री का पतिव्रत भ्रष्ट करो और वह दैत्य तभी मरेगा। माता पार्वती की आज्ञा को पाते ही भगवान विष्णु ने माँ की आज्ञा का सिरोधार्य कर छल करने के लिए जलंधर के नगर की ओर गए। भगवान विष्णु की जय हो, माता पार्वती की जय हो, तुलसी माता की जय हो, भगवान शंकर की जय हो। मेरे ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, आपको यह कथा अच्छी लगी हो तो कृपया वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आज मैं आप लोगों को सुनाने जा रही हूँ कार्तिक मास महात्म्य 19वां अध्याय। जैसा कि आपने पिछले अध्याय में सुना कि किस प्रकार से भगवान विष्णु को माता पार्वती कहती हैं कि जा करके जलंधर की पत्नी का पति धर्म को नष्ट करिए और जिससे कि जलंधर की मृत्यु हो। अब आगे की कथा का श्रवण करते हैं। राजा पृथु ने पूछा, हे देवर्षि, अब आप यह कहिए कि भगवान विष्णु ने वहां जाकर के क्या किया तथा जलंधर की स्त्री का पतिव्रत धर्म कैसे भ्रष्ट हुआ। श्री नारद जी ने कहा कि जलंधर के नगर में जा करके भगवान विष्णु ने उसकी पतिव्रता स्त्री वृंदा का पतिव्रत भंग करने का विचार किया। वह उसके नगर में एक उद्यान में जाकर के ठहर गए और रात में उसे स्वप्न दिया। वह उनकी माया और अद्भुत कार्य पद्धति थी कि उनकी माया द्वारा जलंधर की स्त्री पतिव्रता वृंदा ने रात में यह स्वप्न देखा कि उनका पति नग्न होकर के सिर पर तेल लगा करके महिष पर चढ़ा है। वह काले रंग के फूलों की माला पहने हुए तथा उसके चारों ओर हिंसक जीव हैं। वह सिर मुंडाए हुए अंधकार में दक्षिण दिशा की ओर जा रहा है। उसने अपने नगर को समुद्र में डूबा हुआ देखा। इस प्रकार के बहुत से भयानक सपने देखे। फिर तुरंत वह जाग पड़ी और स्वप्न के संबंध में विचार करने लगी। इतने में उसने भगवान सूर्य को उदय होते हुए देखा तो सूर्य में उसे एक छिद्र दिखाई दिया तथा वह कांतिहीन था। इसे उसने अनिष्ट जाना और भयभीत होकर के रोने लगी।
वह छज्जे पर गई, अटारी पर चढ़ी, भूमि पर उतरी, मगर उसे कहीं भी शांति की प्राप्त नहीं हुई। तब वह अपनी दो सखियों को साथ लेकर उपवन में गई, परंतु वहां भी उसे शांति नहीं मिली। वह जंगल में निकल गई, वहां भी उसे चैन नहीं मिला। वन में उसने सिंह के समान दो भयंकर राक्षसों को देखा, जिससे वह अत्यंत भयभीत होकर के वहां से भागने लगी। उसी समय वहां अपने शिष्यों सहित एक तपस्वी आ गया तो वृंदा उनके पैरों में हाथ लगा करके उसे अपनी रक्षा की याचना करने लगी। मुनि ने अपने एक ही हुंकार से दोनों राक्षसों को वहां से भगा दिया। वृंदा को अत्यंत आश्चर्य हुआ और वह भय से मुक्त हुई और मुनि को हाथ जोड़ करके प्रणाम करने लगी और कृतज्ञता का ज्ञापन दिया। फिर उसने मुनि से अपने युद्धरत पति के संबंध में उनकी कुशल क्षेम का प्रश्न किया। मुनि ने मौन हो आगे पीछे देख कर कहना चाहा कि उसी समय दो बानर उनके पास आकर के हाथ जोड़ करके खड़े हुए। ज्यों ही मुनि ने भ्रुकुट का संकेत किया, वह उड़कर आकाश में चले गए। फिर जलंधर का सिर वह धड़ लेकर मुनि के पास आ गए। तब वृंदा अपने पति को मरा जान करके मूर्छित होकर के धरती पर गिर पड़ी और अनेक प्रकार के वचन कह करके दारुण विलाप करने लगी। पश्चात उसने मुनि जी के से कहा, हे कृपानिधि, आप मेरे पति को जीवित कर दीजिए। पतिव्रता पारायण दैत्य पत्नी ऐसा कहती हुई दुखी श्वासों को छोड़ती हुई मुनि के चरणों में गिर पड़ी। तब मुनिवर ने कहा कि वह शिव जी द्वारा युद्ध में मारा गया है, अतः वह जीवित नहीं हो सकता है, क्योंकि जिसे भगवान शंकर मार देते हैं वह कभी जीवित नहीं हो सकता। परंतु शरणागत की रक्षा सनातन धर्म है, अतः कृपा करके मैं इसे जिलाए देता हूँ। श्री नारद जी कहते हैं कि वह मुनि साक्षात विष्णु भगवान थे जिन्होंने यह सब माया फैलाई थी। वह वृंदा के पति को जीवित करके अंतर ध्यान हो गए। जलंधर ने उठ करके वृंदा का आलिंगन किया और उनका मुख चूमा। वृंदा भी पति को जीवित देख करके बहुत खुश हुई। अब तक हुई सब बातों को स्वप्न समझा। पश्चात वृंदा सकाम हो बहुत दिन तक अपने पति के साथ विहार करती रही। एक दिन उसे संभोग काल के अंत में भगवान विष्णु को पहचान लिया। तब तक उन्हें ताड़ित करती हुई बोली, हे पर स्त्री से गमन करने वाले विष्णु, तुम्हारे शील को धिक्कार है। मैंने जान लिया कि वह मायावती तपस्वी तुम ही थे। हे राजन, ऐसा कह करके क्रुद्ध हो पतिव्रता ने अपने तेज को प्रकट करते हुए भगवान विष्णु को श्राप दे दिया कि जो तूने अपनी माया से दो राक्षस मुझको दिखाए थे, वही दोनों राक्षस किसी समय तुम्हारी भी स्त्री का हरण करेंगे और उसके विरह में दुखी होकर के तुम बानरों की सहायता से वन में भ्रमण करोगे।
और वह सर्वेश्वर जो इस समय तुम्हारा शिष्य बना हुआ है वह वहां पर तुम्हारा साथी रहेगा। ऐसा कह करके पतिव्रता वृंदा भगवान विष्णु के लाख मना करने पर भी अग्नि में प्रवेश कर गई। ब्रह्मा आदि देवता आकाश से उसका प्रवेश करते हुए देखते रहे। वृंदा के शरीर का तेज श्री पार्वती जी के शरीर में चला गया और आकाश में जय जयकार हुई। पतिव्रत धर्म के प्रभाव से वृंदा ने मुक्ति को प्राप्त किया। भगवान विष्णु की जय हो, माता पार्वती की जय हो, तुलसी माता की जय हो, भगवान शंकर की जय हो। मेरी यह katha जो कि मैंने आप लोगों को सुनाई है, यह katha आप लोगों को सुनने में अच्छी लगी हो तो कृपया video को जरूर लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। आज मैं आप लोगों को katha सुनाने जा रही हूँ कार्तिक मास महात्म्य अध्याय 20। जैसा कि पिछले अध्याय में आप लोगों ने सुना कि पतिव्रता वृंदा किस प्रकार से अग्नि में प्रवेश कर जाती हैं और भगवान विष्णु को श्राप दे देती हैं। अब मैं इसके आगे की katha आप लोगों को सुनाने जा रही हूँ अध्याय 20 में। तब राजा पृथु ने पूछा देवर्षि से कि हे देवर्षि, इसके पश्चात युद्ध में क्या हुआ तथा वह दैत्य कैसे मारा गया, कृपा करके उस katha को मुझसे कहो। नारद जी ने कहा कि जब गिरिजा जी वहां से अदृश्य हो गईं और गंधर्वी माया भी विलीन हो गईं, तब भगवान वृषभध्वज चैतन्य हो गए। उन्होंने लौकिकता व्यक्त करते हुए बड़ा क्रोध किया। फिर भगवान शंकर जलंधर से युद्ध करने लगे। जलंधर शंकर भगवान के बाणों को काटने लगा, परंतु जब काट न सका तब उसने माया की पार्वती बना करके अपने रथ से बांध ली जो विलाप कर रही थी। तब अपने प्रिय पार्वती को इस तरह कष्ट में पड़ा देख करके लौकिक लीला दिखाते हुए भगवान शंकर ने सांसारिक जनों की तरह व्याकुल हो गए और उन्होंने अपने अग्नि पुंज की तरह भयंकर रौद्र रूप धारण किया। उनके रौद्र रूप को देख करके कोई भी दैत्य उनके सामने खड़ा होने में समर्थ नहीं हो सकता था। यहाँ तक कि शुंभ निशुंभ भी युद्ध में स्थित होने के समर्थ न हो सके। जलंधर की सारी माया क्षण भर में नष्ट हो गई। युद्ध में चारों ओर हाहाकार होने लगा। शिव जी ने उन भागते हुए शुंभ और निशुंभ को श्राप दे करके बड़ी ही धिक्कार दी और कहा कि तुम दोनों बड़े ही दुष्ट हो, तुमने मेरा बड़ा अपराध किया है। तुम पार्वती को मारते थे, अब युद्ध से भागते हो। भागते को मारना पाप है, इसलिए अब मैं तुम्हें नहीं मारूंगा, परंतु तुम्हें माँ गौरी अवश्य मारेगी। भगवान शिव के ऐसा कहने पर समुद्र पुत्र जलंधर क्रोध में अग्नि के समान प्रज्वलित हो उठा। उसने शिव जी पर घोर बाणों की वर्षा करके धरती पर अंधकार कर दिया। तब उस दैत्य की ऐसी चेष्टा को देख करके भगवान शंकर बड़े ही क्रोधित हुए तथा उन्होंने अपने बनाए हुए सुदर्शन चक्र को चला करके उसका सिर काट दिया। एक प्रचंड शब्द के साथ में उसका सिर धरती पर गिर पड़ा। भयंकर हाहाकार होने लगा। अंजल पर्वत के समान उसका शरीर के दो खंड हो गए। उसके कथित रुधिर से संग्राम भूमि व्याप्त हो गई। सारी धरती विह्वल हो गई। भगवान शिव जी की आज्ञा से उसका रक्त और मांस महागौरव में जाकर रक्त का कुंड हो गया तथा उसके शरीर का तेज निकल करके भगवान शंकर के शरीर में वैसे ही प्रवेश कर गया जैसे वृंदा का शरीर का तेज माँ गौरी के शरीर में प्रवेश हुआ था। जलंधर को मरा हुआ देखकर देवता और गंधर्व सब प्रसन्न हो गए। भगवान शंकर की जय हो, माता पार्वती की जय हो, भगवान विष्णु की जय हो, कार्तिक मास की जय हो, माता तुलसी की जय हो, माँ गंगा की जय हो। कान्हा जैसे बसे मेरे मन में, कान्हा जैसे बसे मेरे मन में, तुलसा वैसे बसो अंगने में, तुलसा वैसे बसो अंगने में। राधे राधे। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज मैं आप लोगों को एक कथा सुनाने जा रही हूँ, तुलसी माता की कथा। कार्तिक के महीने में सब कोई तुलसी माता को सींचते हैं। सब कोई तो सींच के चले जाते थे, लेकिन एक बुढ़िया माई आती और माता तुलसी को रोजाना सींचती और तुलसी माता से कहती, सत्य की दाता मैं बेड़ा सींचू तेरा, तू कर निस्तारा मेरा। तुलसी माता अड़ुआ दे लड़ुआ दे, पीताम्बरा की धोती दे, मीठा मीठा घास दे, बैकुंठ का वास दे, चटके की चाल दे, पटके की मौत दे, चंदन की काठ दे, झालर की झिनकार दे, साईं का राज दे, दाल भात का जमीन दे, ग्यारस का दिन दे, कृष्ण का कंधा दे। इतनी बात सुनकर माता तुलसी सूखने लगी। एक बार भगवान कृष्ण ने पूछा कि तुम्हारे पास तो इतनी औरतें आती हैं तुम्हें जिमाने, गातने, तुम्हें पूजने, और तुम सूखने कैसे लगी? तब तुलसी माता ने कहा कि एक बुढ़िया माई आती है जो रोजाना इतनी बात कहकर जाती है, मैं तो और सब कुछ दे दूंगी, पर आप भगवान कृष्ण के कंधा कहाँ से दूंगी? थोड़े दिन बाद वह बुढ़िया मर गई। सब उसको उठाने लगे, पर वह इतनी भारी हो गई कि उठे ही नहीं। सब कोई कहने लगे, पाप घाट की माला फेरती होगी जिससे इतनी भारी हो गई है। भगवान बूढ़े ब्राह्मण का रूप धारण करके आए और सबसे पूछने लगे कि इतनी भीड़ क्यों हो रही है। सब लोग बोले कि एक बुढ़िया है जो कि मर गई है, पापनी थी इसलिए किसी से नहीं उठती।
तब भगवान बोले कि इसके कान में एक बात कहने दो तो यह उठ जाएगी। सबने कहा, तू भी मन की निकाल ले। भगवान ने जाकर उसके कान में कहा, बुढ़िया माई तू बिरला सींचे मेरा, मैं करूं निस्तारा तेरा। बुढ़िया माई अड़ुआ ले गड़ुआ ले, पीताम्बर की धोती ले, मीठा मीठा गास ले, बैकुंठ का बास ले, चटके की चाल ले, पटके की मौत ले, चंदन की काठ ले, झालर की झिनकार ले, साईं का राज ले, दाल भात का जमीन ले, कृष्ण का कंधा ले। इतना सुनते ही बुढ़िया माई हल्की हो गई। भगवान ने कंधे पर लेकर के उसको गए, उसकी मुक्ति हो गई। हे तुलसी माता, जैसे उसकी मुक्ति करी है ऐसी हमारी भी मुक्ति करियो। जैसे उसको कंधा दिया है भगवान कृष्ण ने, ऐसे ही सभी को कंधा दें, इस katha को सुनने वाले को और सुनाने वाले को। जिस प्रकार से भगवान विष्णु ने कृपा करी, उसी प्रकार से katha सुनने वाले पर और katha सुनाने वाले पर सदा सर्वदा भगवान विष्णु की कृपा बनी रहे। तुलसी माता की जय, शालिग्राम भगवान की जय, विष्णु भगवान की जय, श्री कृष्ण भगवान की जय, सभी देवी देवताओं की जय। कार्तिक का महीना आ रहा है। यह पूरे कार्तिक के महीने में जो कोई भी तुलसी माता की पूजा करता है, kartik snan करता है, भगवान विष्णु की कृपा सदा सर्वदा उस व्यक्ति पर बनी रहती है। जिस प्रकार से भगवान शंकर को प्रिय है बेलपत्र, उसी तरह से शालिग्राम भगवान को प्रिय है तुलसी की पत्ती। तुलसी की पत्ती चढ़ाई जाती है भगवान विष्णु को, राम जी को, शालिग्राम भगवान को, हनुमान जी को। आज मैं आप लोगों को कार्तिक मास में तुलसी माता की पौराणिक katha सुनाने जा रही हूँ। इस पर्व की katha का उल्लेख श्री पद्म पुराण तथा अन्य पुराणों में इस प्रकार से हुआ है। प्राचीन काल में जालंधर नामक एक दैत्य ने अपने उत्पातों के कारण सभी को भयभीत कर रखा था। उसकी पत्नी वृंदा रूपवती होने के साथ एक पतिव्रता स्त्री थी। उसी के प्रताप से वह सर्व विजयी बना हुआ था। उस दैत्य से भयभीत होकर ऋषि मुनि और देवतागण भगवान विष्णु के पास जाकर अपनी विपदा सुनाने लगे तो उन्होंने वृंदा का पति धर्म भंग करके उसका बल क्षीण करने का निश्चय किया। भगवान विष्णु ने अपनी योग माया से एक मृत शरीर वृंदा के आंगन में फिंकवा दिया। वृंदा ने उसे अपने पति का शरीर समझकर उसका आलिंगन कर लिया। इससे उसका पति धर्म नष्ट हो गया, जबकि उसका पति तो देवलोक में इंद्र से युद्ध कर रहा था। इधर वृंदा का सतीत्व नष्ट हुआ और उसका पति युद्ध में हारकर मृत्यु को प्राप्त हुआ। जब वृंदा को वस्तु स्थिति की ज्ञात हुई कि यह सब भगवान का छल कपट था, तो उसने क्रोधित होकर भगवान विष्णु को शाप दे दिया कि जिस प्रकार तुमने मुझसे छल से पति वियोगी बनाया है, ठीक उसी तरह तुम भी अपनी पत्नी का छल पूर्वक हरण होने पर उसके वियोग को सहने के लिए मृत्यु लोक में जन्म लोगे। इतना कहकर वृंदा अपने पति के शव के साथ उसके वियोग में तड़पती हुई सती हो गई। कालांतर में राम अवतार के समय भगवान राम को सीता का ऐसा ही वियोग सहन करना पड़ा। पार्वती ने वृंदा की भस्म में तुलसी, आंवला और मालती के वृक्ष लगाए। इनमें से तुलसी को भगवान विष्णु ने वृंदा का रूप समझकर अपनाया। कुछ लोग यह भी मानते हैं कि भगवान विष्णु ने छल से वृंदा का सतीत्व भंग कराया था तो उसने उन्हें पत्थर बनने का शाप दिया था। इस पर भगवान ने कहा था कि तुम मुझे लक्ष्मी से भी अत्यंत प्रिय हो। यह सब तुम्हारे सतीत्व का ही फल है कि तुम तुलसी बनकर तुम सदा मेरे साथ रहोगी। जो भी तुम्हारे साथ मेरा विवाह करेगा वह परम धाम को प्राप्त होगा। यही कारण है कि शालिग्राम की पूजा बिना तुलसी दल चढ़ाए अधूरी मानी जाती है। इसी प्रकार पूरे कार्तिक मास में तुलसी जी की पूजा की जाती है। प्रातःकाल और सायंकाल दोनों समय में तुलसी माता की पूजा की जाती है। कार्तिक मास में प्रातःकाल के समय में तुलसी जी को सींचा जाता है, जल चढ़ाया जाता है, सिंदूर चढ़ाया जाता है, नित्य सिंदूर चढ़ाया जाता है, भोग लगाया जाता है, आरती की जाती है, दीपक जला करके रखा जाता है सुबह के समय भी और शाम के समय भी नित्य भगवान विष्णु के चरण बना करके वहां पर दीपक जलाया जाता है। इस तरह से तुलसी माता की पूजा पूरे कार्तिक माह में की जाती है। गंगे च यमुने चैव गोदावरी सरस्वती नर्मदे सिंधु कावेरी जले अस्मिन् सन्निधिं कुरु। राधे राधे कृष्णा कृष्णा। आज मैंने आप लोगों को जो यह श्लोक सुनाया है, यह श्लोक पूरे कार्तिक मास में जब आप स्नान कर रहे हों तो नित्य ही इस श्लोक को अवश्य ही पढ़ें। मैं फिर से इस श्लोक को एक बार और से पढ़ रही हूँ। गंगे च यमुने चैव गोदावरी सरस्वती नर्मदे सिंधु कावेरी जले अस्मिन् सन्निधिं कुरु। इस तरह से इस मंत्र को पढ़ने से गंगा स्नान के बराबर आपको पुण्य के फल की प्राप्ति होगी। कार्तिक मास में गंगा स्नान अवश्य ही करना चाहिए, लेकिन सुलभ है उन लोगों के लिए जिनके घर के आसपास माँ गंगा हैं। लेकिन जहाँ पर गंगा जी नहीं हैं वह इस मंत्र को पढ़ें और पढ़ करके स्नान करें या नहाते समय पढ़ते रहें और स्नान करते रहें तो आपको गंगा में स्नान के बराबर ही पुण्य फल की प्राप्ति होगी।
पूरे कार्तिक मास में बहुत लोग गंगा स्नान करते हैं। चलिए अब मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ कि कार्तिक मास में कौन-कौन सी पूजा की जाती है। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि कार्तिक मास में तुलसा जी की पूजा की जाती है। अब मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ कि और कौन-कौन से व्रत त्यौहार कार्तिक मास में हैं। बहुत लोग पूरे कार्तिक माह में कार्तिक व्रत पूजा को धारण करते हैं। एक यह पूजा होती है तारा भोजन, छोटी सांकली पूजा, बड़ी सांकली पूजा, करवा चौथ, अहोई अष्टमी, रंभा अष्टमी, गोवत्स द्वादशी, धनतेरस, नरक चतुर्दशी, रूप चतुर्दशी, छोटी दीपावली, दीपावली, गोवर्धन पूजा, भैया दूज, सूर्य षष्ठी व्रत, गोपा अष्टमी, आंवला नवमी, देवोत्थान एकादशी, तुलसी विवाह, भीष्म पंचक, वैकुंठ चतुर्दशी, कार्तिक पूर्णिमा। इस तरह से पूरे मास में इतने सारे व्रत और त्यौहार पड़ते हैं हर साल के कार्तिक मास में। अब मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ कि इस बार कार्तिक मास में यह सारे त्यौहार कब कब पड़ेंगे। तो कार्तिक मास का जो आरंभ हो रहा है वह है 29 अक्टूबर 2023 दिन रविवार को प्रतिपदा यानी परवा तिथि है। उस दिन से बहुत लोग कार्तिक मास का व्रत करते हैं। कार्तिक मास के जो व्रत होता है उसका विधान यह होता है कि आप सारा दिन फलाहारी करिए और शाम के समय में जब तुलसी माता को दीप दिखा लें, उनकी पूजा कर लें, उसके बाद भोजन किया जाता है, अन्न ग्रहण किया जाता है। फिर दूसरे दिन सूर्योदय होने के पहले यानी ब्रह्म मुहूर्त के समय में स्नान ध्यान करके नित्य पूजा करके, नित्य की जो पूजा आप घर में करते हैं उसकी पूजा करके जब सूर्य भगवान निकल आए तो उन्हें अर्घ दें। उसके बाद तुलसी माता की पूजा करें और जो भी आप फलाहारी बनाएं उसका भी भोग लगाएं। भोग लगाने के बाद में उसी प्रसाद को आप ग्रहण करें, फल खाएं, जूस लें, मेवा खाएं। एक सामान्य तरीके से जैसे जो भी फलाहार है यथाशक्ति लोग ले सकते हैं वो लोग लेते हैं और इस तरीके से सारा दिन का व्रत रखते हैं। और फिर शाम के समय में जब तुलसी माता का दीप जला देते हैं और आरती कर लेते हैं तुलसी माता की, उसके बाद वह भोजन ग्रहण करते हैं। एक समय का भोजन होता है और सारा दिन का फलाहारी होता है। इस प्रकार से कार्तिक मास का पूरे एक महीने का व्रत किया जाता है। करवा चौथ का व्रत पड़ेगा 1 नवंबर 2023 दिन बुधवार को। उस दिन भगवान गणेश की भी चतुर्थी व्रत होगी, करक चतुर्थी व्रत, संकष्टी श्री गणेश चतुर्थी व्रत, करवा चौथ व्रत। 6 नवंबर 2023 दिन रविवार को अष्टमी तिथि रहेगी, पुष्य नक्षत्र रहेगा। इस दिन अहोई अष्टमी की पूजा की जाती है। अहोई अष्टमी व्रत रखा जाएगा और राधा अष्टमी व्रत भी इसी दिन रखा जाएगा।
9 नवंबर 2023 दिन गुरुवार को एकादशी का व्रत रहेगा। रंभा एकादशी व्रत, गोवत्स पूजन, गोवत्स द्वादशी प्रदोष व्यापिनी। 10 नवंबर 2023 दिन शुक्रवार को द्वादशी तिथि रहेगी। शाम के समय में त्रयोदशी तिथि भी लग जाएगी, जिसके कारण प्रदोष व्रत इसी दिन रहेगा। धन त्रयोदशी, धन्वंतरी जयंती, यम पंचक कारक, गोत्रिरात्र व्रत आरंभ हो जाएगा। निशा मुख में यम निमित्त घर के बाहर दीपदान किया जाएगा। 11 नवंबर 2023 दिन शनिवार को त्रयोदशी तिथि रहेगी। उस दिन मासिक शिवरात्रि का व्रत, हनुमान जयंती, प्रदोष बेला में दीपदान, तत्पश्चात घर में दीपदान, नरक चतुर्दशी मनाया जाएगा। 12 नवंबर 2023 दिन रविवार को चतुर्दशी तिथि रहेगी और शाम के समय में निश्चित काल पूजा, क्योंकि शाम से लेके पूरी रात तक में अमावस की तिथि लग जाएगी, इसलिए रविवार को ही दीपावली का त्यौहार मनाया जाएगा। प्रातःकाल हनुमान दर्शन, प्रदोष काल में लक्ष्मी कुबेर आदि का पूजन किया जाएगा। लक्ष्मी जी की पूजा का मुहूर्त शुभ मुहूर्त है पाँच बजकर के बाईस मिनट से रात्रि के सात बजकर के उन्नीस मिनट तक, जो कि बहुत ही शुभ मुहूर्त है। और महानिश्चित काल में महालक्ष्मी पूजन, महाकाली पूजन, वह समय है निश्चित काल का ग्यारह बजकर के पंद्रह मिनट रात्रि से बारह बजकर के सात बजे रात्रि तक यह समय रहेगा। दूसरे दिन तेरह तारीख रहेगी, तेरह नवंबर 2023 दिन सोमवार को सोमवती अमावस्या पड़ेगा। चौदह नवंबर 2023 दिन मंगलवार को अन्नकूट की पूजा, गोवर्धन पूजा मनाई जाएगी। चावल की चिड़िया का भी पूजा जो की जाती है वह भी इसी दिन ही होगा। पंद्रह नवंबर 2023 दिन बुधवार को द्वितीय तिथि रहेगी। इस दिन यम पूजन, भाई दूज का त्यौहार, यम द्वितीया, चित्रगुप्त पूजन, यमुना स्नान, कलम दवात की पूजा, यह सारे कार्य होंगे। सत्रह नवंबर 2023 दिन शुक्रवार से छठ व्रत का आरंभ हो जाएगा। छठ व्रत का पहला दिन रहेगा। 18 नवंबर 2023 दिन शनिवार को छठ व्रत का दूसरा दिन रहेगा। उन्नीस ग्यारह दो हज़ार तेईस दिन रविवार को छठ व्रत का आखिरी दिन रहेगा। सप्तमी तिथि का क्षय है, इसलिए क्षय मतलब सप्तमी तिथि की हानि है, सप्तमी तिथि नहीं रहेगी, सीधे आपको अष्टमी तिथि मिलेगी। षष्ठी के बाद अष्टमी तिथि का आगमन हो रहा है। 20 नवंबर 2023 दिन सोमवार को दुर्गा अष्टमी व्रत, गोपा अष्टमी व्रत किया जाएगा 20 ग्यारह दो हज़ार तेईस दिन सोमवार को।
21 नवंबर 2023 दिन मंगलवार को आंवला नवमी रहेगा, आंवला नवमी की पूजा होगी। 23 नवंबर 2023 दिन गुरुवार को एकादशी व्रत रहेगा, देव उठनी एकादशी, हरि प्रबोधनी एकादशी व्रत रहेगा, तुलसी विवाह रहेगा और चतुर्मास की समाप्ति हो जाएगी। 25 नवंबर 2023 दिन शनिवार को मणिकर्णिका घाट में बहुत लोग स्नान करते हैं। निश्चित काल में महाविष्णु की पूजा की जाती है। 26 नवंबर 2023 दिन रविवार को चतुर्दशी तिथि रहेगी। त्रिपुरा पूर्णिमा, प्रशस्त पूर्णिमा, पुष्कर मेला राजस्थान में लगेगा। 27 नवंबर 2023 दिन सोमवार को पूर्णिमा तिथि रहेगी। दोपहर के दो बजकर सैंतालीस मिनट तक स्नान दान व्रत की कार्तिक पूर्णिमा, जो व्रत रखते हैं, पूर्णिमा व्रत रखते हैं, उनके लिए यह पूर्णिमा व्रत रहेगा। इस प्रकार से मैंने आपको कार्तिक मास के सारे व्रत त्यौहार के बारे में बताया है और कौन-कौन से दिन कौन-कौन से त्यौहार पड़ेंगे, यह संपूर्ण जानकारी अपने वीडियो के द्वारा आप लोगों को देने की कोशिश की है। मेरा यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। इसमें आपका कुछ भी लॉस नहीं है, इसलिए बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। धन्यवाद।